नमस्कार मैं सुजाता मिस्टरा जैसा कि हम सबी जानते हैं कि हनुमान जी ने एक बर सूरी को जब देखा तो उन्होंने उससे फल समझ कर निगलने की कोशिश की थी और जब वे उसको अपने मुँ में डाल रहे थे तब अंधकार हो गया था और जैसे ही इंद्र को पता चला तो इंद्र ने उनके हनुपे यानि कि उनकी ठुटी पे वज़रे से प्रहार किया था और इसकी वज़र से उनका नाम हनुमान पढ़ गया है लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि रावर्ण ने उसी समय उनकी पूछ पकड़ कर हनुमान जी की पूछ पकड़ कर लटक किया था क्या इस घटना के बारे में आप लोगों को मालू है तो आज मैं बताना चाहूंगी कि भविस्य पुरान में ये घटना वर्णित है और ऐसा माना जाता है कि जब इंडर ने हनुमान जी के हनुपर प्रहार किया था वज़र से तो वे मूचित हो गया थे और उस समय वे जब मूचह में जाने वाले थे उससे पहले जब रावर्ण नहीं देखा कि ये अंधिकार कैसा हो गया है उसने अपने तपोवल से सब कुछ जान लिया और वे तब हनुमान जी के पास पहुँचे और उनकी पूछ पगड़ के लड़क दिया थे और हनुमान जी का और रावर्ण का वह जो युद्ध था वह एक वर्स तक चला था इसके बाद जब यह बाद रावर्ण के पिता विश्टरवा मुनी को पता चला तब वो वहाँ पर पहुचे और उन्हों ने अपने तपोवल से और अपने वेदों की ज्ञान और इस लोकों से रावर्ण को और जो हनुमान जी है उनको रावर्ण को वहां से हटाया और हनुमान जी को प्रसन ने किया और इस तरह रावर्ण और हनुमान जी का जो यह युद्ध है उसको बंद करवाया था अगर आपको इस कहानी के बारे में नहीं पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और अगर आपको लगता है कि ये औरो तक भी पहुंशना चाहिए तो हमारा जो चैनल है वो सब्सक्राइब करके इसे सेल भी जरूर कीज़ेगा थैंक यू